हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएँगे घर पर फेशियल करना, जिसके लिए आप पार्लर जाते हैं, बहुत सारा पैसा देते हैं, एक हज़ार कम से कम लग ही जाता है। तो आज हम आपको kitchen ke saman se ही घर पर करना बताएँगे। तो जिसके लिए हम दूध ले लेंगे, कॉटन, और चेहरा साफ करेंगे। देखिए हमारा चेहरा एकदम क्लीन है, इस पर कुछ भी नहीं लगा है, ना क्रीम ना पाउडर, कोई भी मेकअप नहीं है, जो भी है ओरिजिनल है। तो फिर भी चमक आएगा। हमारे चेहरे पे कोई दाग नहीं है क्योंकि हम ये हर हफ्ते में करते हैं। तो देखिए पहले कॉटन से चेहरा साफ कर लेंगे अच्छे से, पाँच मिनट तो लगेगा इस तरह से। अब दो चम्मच हम लेंगे चावल का आटा और दो चम्मच दूध, या दूध हिसाब से ले, ले सकते हैं, जिसमें कि पेस्ट तैयार हो जाए चेहरे पर लगाने के लिए। तो हम इसको अच्छे से घोल बना लेंगे इस तरह का। देखिए इस तरह का घोल होना चाहिए। अब हम इसमें थोड़ा सा शहद डालेंगे, एक चम्मच। अब हम इसको चेहरे पर स्क्रब करेंगे। चावल के आटे से हमें स्क्रब करना है। देखिए इस तरह से करना है। डायरेक्शन सही होना चाहिए जिससे कि चेहरे पर अच्छा प्रभाव पड़े, क्योंकि उल्टा पुल्टा करने से चेहरा सही नहीं रहता है। इस तरह से हम स्क्रब करेंगे। पाँच मिनट तो लग ही जाएगा स्क्रब करने में। तो पाँच मिनट बीत चुका है और सूख भी चुका है। तो हम इसको एक हैंकी लेंगे, उसको पानी में या सूती कपड़ा कुछ भी ले लें, उसको पानी में भिगा कर इस तरह से चेहरा क्लीन कर लें। देखिए इस तरह से। देखिए चेहरे पर अभी से चमक आने लगा है, देख सकते हैं आप लोग। ये सब मेरी बेटी कर रही है, आप चाहे तो खुद से भी कर सकते हैं। तो चेहरा अब क्लीन हो चुका है। देखिए अब हम फिर से एक कटोरी लेंगे, उसमें आधा चम्मच के हिसाब से जितना कि चेहरे पर हो जाए काफ़ी, और शहद, इसको चेहरे पर अच्छे से अप्लाई करेंगे।
ये फेस पैक है, इसको चेहरे पर लगाकर छोड़ देंगे जब तक कि सूख नहीं जाता। दस मिनट पाँच मिनट जितना समय लगे तब तक हम इसको चेहरे पर लगाकर छोड़ देंगे। देखिए इस तरह से। अब हम सूख चुका है, दस मिनट बीत चुका है, फिर से चेहरा कोई भी कपड़ा भिगाकर क्लीन कर लेंगे। कपड़ा भिगाकर चेहरा इस तरह से क्लीन कर लें। अब चेहरा क्लीन हो चुका है। पूरा स्टेप ध्यान से देखिए, बहुत ही अच्छी चीज़ है ये। एक बार आप कर लेंगे तो भूलेंगे नहीं। अब हम दो चम्मच बेसन ले लेंगे, एक पिंच हल्दी, दूध जितने में कि पेस्ट तैयार हो जाए। ये पूरा प्रोसेस करना है, ध्यान रहे, तभी आपके चेहरे पर वो ग्लो आएगा जो आप फेशियल में पाते हैं। इस तरह से अब हम चेहरे पर लगाकर इसको छोड़ देंगे जब तक कि सूख नहीं जाता, दस मिनट पाँच मिनट। तो जो भी पार्लर जाते हैं, फेशियल करवाते हैं, वो एक बार कर लेंगे तो उनको पता चल जाएगा। अब हम इसको पानी से धुल लेंगे दस मिनट बाद, सूखने के बाद। फिर हम आइस लेंगे जो कि हम फ्रिज में जमा कर रखे थे। देखिए बर्फ़ को सूती कपड़े में लेके इस तरह से पाँच मिनट तक अपने चेहरे पर धीरे धीरे मसाज करना है। धीरे धीरे, तेज से रगड़ना नहीं है, धीरे धीरे मसाज करना है। फिर देखिए आपके चेहरे का चमक किस तरह से लग रहा है, आप देख ही सकते हैं। तो पाँच मिनट छः मिनट तक मसाज करें और देखें चेहरे में किस तरह से चमक आ रहा है। अब मसाज हो चुका है। अब हम तेल लेंगे, नारियल का तेल, सिर्फ नारियल का तेल, और फिर चेहरे पर मसाज करेंगे और चेहरे पर मसाज करके छोड़ देंगे। उसके बाद चेहरा चाहे पानी से धुल लें या फिर ऐसे ही छोड़ दें। और चेहरे का चमक आप लोग देख ही रहे हैं और अगले दिन इस और चमक आता है चेहरे पर। एक बार आप ट्राई करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो हमारी जानकारी इसमें से कुछ भी अच्छा लगा हो तो हमें लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें।
देखिए मसाज इस तरह से करें, डायरेक्शन सही होना चाहिए। इस तरह से मसाज करें, कम से कम पाँच मिनट छः मिनट तो मसाज करें। देखिए इस तरह से मसाज कैसे करना है ध्यान से देखिए। उल्टा पुल्टा डायरेक्शन पे मसाज बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, नहीं तो चेहरे में लटक आ जाती है। देखिए इस तरह से ही मसाज करें। मसाज किस तरह से करना है इसका बहुत ही ध्यान देना चाहिए। लोग ध्यान नहीं देते हैं, उल्टा पुल्टा मसाज कर लेते हैं तो इससे चेहरे पर गलत प्रभाव पड़ता है। तो फुल वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।